नमस्कार दोस्तों, आज गर्नाटक पुदेश कॉम्रेस कमेटी का एक प्रतिनी धी मंडल रेश के चुनाव आयोग से बिलावाग। असराज गोमई के नेत्रितव में वोट चोरी करने का एक बहुत बड़ा शडियंतर और घोटाला हुआ है। जिस प्रकार से एक प्राइवेट एजनसी चिलुमे के माध्यम से आठ से दस हजार करमचारी हाइर करके एक एक वोटर का वोटर डेटा चोरी करके एक प्राइवेट एप पर लगा दिया गया जिस प्रकार से प्राइवेट करमचारियों को फर्जी बियलों के कार्ड बना कर दे दिये गए जिस प्रकार से बैंगलोर और करनाटक के वोटरों को प्राइवेट ट्रस्ट और कम्पनी के करमचारियों को सरकारी करमचारी बता कर उनका वोटर आईडी उनका पता उनका फोन नंबर उनका आईडी उनकी इमेल उनके सेलपोन नंबर उनके परिवार की सारी इंफॉर्मेशन इकठी की गई और चोरी कर लिए गई वो दर्शाता है कि ये वोट चोरी का सबसे बड़ा स्कैंडल है और यहीं नहीं जिस प्रकार से करनाटक में आनन फानन में रातो रात 27 लाख वोट चोड़ दी गई और 11 लाख वोट काट दी गई यह अपने आप में एक बहुत बड़ा घोटाला है चुनाव आयोग में इन सारी शिकायतों और इन सब के लिए बसवराज वोमई जुनेवार है इन सारी शिकायतों का संग्यान लिया और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष धीके शिवकुमार जी को कैंपेन कमिटी के चेर परसन एमबी पाठेल जी को और हम सब को यह आश्वाशन दिया कि वोटर लिस्ट का दु और अपरादिक कारवाई करेंगे चुनाव आयोग ने एक डिप्टी इलेक्षन कमिशनर को विशेश तोर से करनाटक भेज दिया है जो इस पूरे मामले की जाच करेगा चुनाव आयोग ने इस सारे हालात का संग्यान लेते हुए एक एपायार भी दर्ज करवादी है जिस लुगों की वोट चोरी का धंदा किया गया है करनाटक के वोटरों की इंफरमेशन चोरी करने का कानून के विरुद जो काम किया गया है शडियंत्र किया गया है पसवराज बोम्माई के नेत्रितों और तत्वा धान में उन मुख्या मंत्री को करनाटक के बीजेपी के नेत अधिकारियों को इसकी कडी से कडी सजा मिलेगी हमें ये बिश्वास है चुनावायोग ऐसा कर पाएगा। A vote theft fraud has happened in Karnataka under the aegis of Chief Minister Basavraj Bommai, who is in charge minister for Bengaluru. A private company associated and affiliated to BJP and its leaders, Chilume Trust and Chilume Enterprises, have stolen voters data, have collected voters data by impersonating as government officers, they have got fake cards printed, these are signed by the district electoral officer of Karnataka, of private contracted employees posing as BLOs of Election Commission of India. This itself proves a huge data theft, electoral information, voter information theft, fraud, criminal breach of trust and conspiracy has taken place. And this entire data has been uploaded to a private app. Not only this, in Karnataka in the recently voter list, 27 lakh votes have been deleted and 11 lakh votes have been added. We showed to Election Commission as to how Constituencies have been targeted in order to add and subtract so many votes of scheduled caste, of scheduled tribes, of poor or backward classes, of minorities, in order to affect the election outcome. Election Commission of India has heard us patiently for an hour, taken note and told us that Election Commission of India has already lost an FIR. They will take criminal action. Election Commission of India has sent its Deputy Election Commissioner to Karnataka to look at and investigate the entire matter. They have assured us that they will clean the entire voter list afresh and will not let any wrongful addition or deletion happen.